नमस्कार, स्वागत है आपका darsh news के इस खास कार्यक्रम में। देखिए, इस खबर में हम आपको सरकारी नौकरी से जुड़ी जानकारी देते हैं, साथ ही जो प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब निकलते हैं उन्हें लेकर भी जानकारियां आपके सामने साझा करते हैं। तो चलिए आज के इस खबर में हम आपको बताएंगे कि बैंक ऑफ बड़ौदा में जो वैकेंसी निकली है उसमें आप किस प्रकार से आवेदन कर सकते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा ने कई पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार बैंक ऑफ बड़ौदा की आधिकारिक वेबसाइट यानी कि bankofbaroda.in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती अभियान के तहत बैंक में कुल 627 पदों को भरा जाएगा। इस समय आवेदन प्रक्रिया चालू है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 2 जुलाई को निर्धारित की गई है। वहीं बता दें कि किन पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे इसकी भी जानकारी हम आपको दे देते हैं। वाइस प्रेसिडेंट यानी कि डेटा वैज्ञानिक और डेटा इंजीनियर के कुल 4 पदों पर वैकेंसी निकली है। साथ ही असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट के लिए जो डेटा वैज्ञानिक और डेटा इंजीनियर हैं वहां पर कुल 9 पदों पर भर्ती निकाली गई है। आर्किटेक्ट के कुल 8 पद पर भर्ती है। जोनल सेल्स मैनेजर के 3 पदों पर भर्ती है। असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट 20 पदों पर भर्ती निकली है इस पद के लिए और सीनियर मैनेजर के कुल 22 पदों पर भर्ती है। मैनेजर के कुल 11 पद हैं जिन पर भर्तियां निकाली गई हैं। रेडियंस प्राइवेट सेल्स हेड के 1 पद पर भर्ती है, वहीं ग्रुप हेड के 4 पदों पर भर्ती है। टेरिटरी हेड के 8 पदों पर भर्ती है, वहीं सीनियर रिलेशनशिप मैनेजर के कुल 234 पदों पर वैकेंसी निकाली गई है बैंक ऑफ बड़ौदा के तहत। आगे की जानकारी हम आपको दे देते हैं, जहां ई वेल्थ रिलेशनशिप मैनेजर के कुल 26 पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। प्राइवेट बैंकर रेडियंस प्राइवेट के कुल 12 पदों पर भर्ती है, वहीं ग्रुप सेल्स हेड यानी कि वर्चुअल आरएम सेल्स हेड के 1 पद पर भर्ती है। धन रणनीतिकार यानी कि निवेश एवं बीमा उत्पाद प्रमुख के 10 पदों पर भर्ती है। पोर्टफोलियो रिसर्च जर्नलिस्ट के कुल 1 पद पर भर्ती है, वहीं एबीपी अधिग्रहण एवं रिलेशनशिप मैनेजर के 19 पदों पर भर्ती निकाली गई है। विदेश मुद्रा अधिग्रहण एवं संबंध प्रबंधक 15 पदों पर भर्ती निकली है। इसके लिए बता दें कि क्रेडिट विश्लेषक के 80 पदों पर भर्ती है। रिलेशनशिप मैनेजर के कुल 86 पदों पर भर्ती है। वहीं सीनियर मैनेजर के कुल जो बिजनेस फाइनेंस होते हैं उनके 4 पदों पर भर्ती है। वहीं चीफ मैनेजर आंतरिक नियंत्रण जो है उनके 3 पदों पर भर्ती है। साथ ही बता दें कि अब शैक्षणिक योग्यता की बात कर लेते हैं। विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवार को उस पद से संबंधित शैक्षणिक योग्यता यानी कि graduation, post graduation, professional degree होनी चाहिए। आयु सीमा क्या होगी इसकी भी जानकारी दे देते हैं। उम्मीदवारों की आयु 22 वर्ष से ज्यादा और 62 वर्ष से कम होनी चाहिए। चयन प्रक्रिया किस प्रकार से होगा ये भी जान लेते हैं। सबसे पहले उम्मीदवार लिखित परीक्षा देंगे। लिखित परीक्षा में सफल उम्मीदवारों को इंटरव्यू देना होगा। इंटरव्यू में सफल होने वाले उम्मीदवारों को अपने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाने होंगे।
आखिरी में उम्मीदवारों को मेडिकल परीक्षा देनी होगी। आवेदन शुल्क क्या होगा बता देते हैं। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के उम्मीदवारों को छह सौ रुपये आवेदन शुल्क देना होगा। एससी, एससी, पीडब्ल्यूडी और महिला उम्मीदवारों को सौ रुपये का आवेदन शुल्क देना होगा। उम्मीदवार केवल ऑनलाइन माध्यम से ही भुगतान कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आप केवल ऑनलाइन पेमेंट के माध्यम से ही भुगतान करेंगे। साथ ही बता दें कि अधिक जानकारी के लिए जो भी इच्छुक उम्मीदवार हैं वो बैंक ऑफ बड़ौदा के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर पूरी जानकारी ले सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये खबर आपके काम की होगी और ऐसे ही तमाम नौकरियों से जुड़ी जानकारी लेकर हम आते रहेंगे आपके पास। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही YouTube पर जाकर darsh news को सब्सक्राइब कर ले। साथ ही हमारे Facebook, Instagram और Twitter पेज को भी फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।